हेलो एटम्स, हेलो मेरे प्यारे बच्चा लोग, कैसे हो सब लोग? I hope all of you doing absolutely amazing. I hope आप सबकी हेल्थ एकदम बढ़िया है। तो मेरे नाइन्थ क्लास के बालकों, मेरे प्यारे प्यारे एटम्स, आप लोगों के लिए आज एक स्पेशल सेशन प्लान है। बहुत सारे बच्चे जो नाइन्थ क्लास के हैं वो टेंथ क्लास की वीडियो में आके बोलते हैं कि मैम टेंथ क्लास के लिए इतना सब कुछ, इतनी सारी वीडियोस, अब हमारे भी एग्ज़ाम पास आ रहे हैं, अब हमें भी बता दो कि बेस्ट तरीके से कैसे पढ़ाई करें और इफ़ेक्टिवली कैसे पढ़ाई करें ताकि टाइम अच्छे से मैनेज कर पाएँ इस लास्ट एक से डेढ़ महीने में, ताकि एग्ज़ाम फोड़ दें, है ना। तो टेंथ हुआ ठीक है, बट नाइन्थ भी होना चाहिए। तो आज आपकी अनुभा गौड़ मैम, आपकी केमिस्ट्री मास्टर टीचर, आपकी एजी मैम लेके आई है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं दो एस्पेक्ट, दो प्लान। एक उन बच्चों के लिए जिनका पेपर लास्ट फेब में है, क्योंकि स्कूल टू स्कूल डिपेंड करता है नाइन्थ क्लास के पेपर। एक उन बच्चों के लिए जिनका paper first week of March या फिर सेकेंड वीक ऑफ मार्च में है। तो 30 दिन के लिए या 45, 45 दिन के लिए बेस्ट स्ट्रैटेजी क्या हो सकती है एक सब्जेक्ट को पढ़ने की, वो मैं आपको बताऊंगी। आई होप वीडियो बहुत हेल्पफुल साबित होगा। तो चलो एटम्स, मेरे साथ इसको शुरू किया जाए। Yes, short and sweet video होगा, बट बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही धमाकेदार। हम्म, तो उसके लिए थोड़ा सा सपोर्ट करना तो बनता है, राइट? थोड़ा सा सपोर्ट करना तो बनता है। उसके लिए करना क्या पड़ेगा? V, V for Vedantu, V for victory, and V के अगर आप साथ हो, vedantu के साथ हो, तो how about liking the video? Do like the video, share it among your friends, ताकि थोड़ा सा भला उनका भी हो जाए। साइंस आपको सिखाता है, केमिस्ट्री सिखाती है, sharing is caring, so please do that as well. Sharing is caring. And अगर आप नए हैं तो क्या सोच रहे हो, अब बहुत जल्दी टेंथ क्लास में हो जाओगे। बेस्ट प्लेटफॉर्म है पढ़ाई करने का, जहां आपको मोटिवेशन भरपूर मिलेगा, पढ़ाई भरपूर होगी, और उसके साथ साथ कोई भी इंफॉर्मेशन आई सीबीएसई से सबसे पहले हम डिलीवर करेंगे। तो सब्सक्राइब करना तो बनता है बॉस, या तो चलिए अब स्टार्ट करेंगे। आप सब लोग मुझे इंस्टा पे फॉलो भी कर सकते हैं, that's my insta handle Anubha underscore A G underscore, only if you are on Insta. ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, ए डाउनलोड कर, ए फॉलो कर, <laughs> ऐसा वाला कोई सीन नहीं है, ठीक है। सो एज आई सेड कि दो प्लान हम डिस्कस करने वाले हैं। क्या आप सब लोग रेडी हो सुनने के लिए? तैयार, बेताब, एक्साइटेड सब? So how about writing yo in the chat, yo AG ma'am with a golden heart. क्यों एजी मैम और एजी मैम की एटम्स आर्मी का दिल सोने जैसा है।
हाँ मैम अपने मियाँ मिट्ठू बन रही हो, कोई बात नहीं, थोड़ा बन लेते हैं। मैम किसकी है? <laughs> चलो I think you all are super ready. So दो प्लान डिस्कस करेंगे। Plan number one, as I told you, thirty days best strategy जिसमें आप केमिस्ट्री पढ़ेंगे, और एक फोर्टी फाइव डे स्ट्रैटेजी जिनके पेपर मार्च के फर्स्ट वीक में, सेवेंथ मार्च, थर्ड मार्च ऐसे कुछ होने वाले हैं, एट्थ टेंथ ऐसा कुछ, ठीक है। बाद में है तो वैसे भी नो प्रॉब्लम इन दैट, आप इस प्लान को फोकस करके कर सकते हैं। पर आई थिंक जब मैं भी थी तो हमारे जो पेपर होते थे ना नाइन्थ क्लास में, वो फर्स्ट वीक ऑफ मार्च में शुरू होते थे। तो दोनों स्ट्रैटेजी डिस्कस करेंगे। सबसे पहली बात उनके लिए जिनके पेपर फेब एंड में है, maybe twenty second Feb, maybe twenty fifth Feb और सो, तो आपके लिए मोटा मोटा एक महीना बाकी है, राइट? क्योंकि आप थोड़ा टाइम रिवीजन के लिए, स्पेसिफिक रिवीजन के लिए भी रखेंगे, है ना। तो अगर मैं आपको सिर्फ केमिस्ट्री बताऊं और फिर बाकी सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन बताऊं, अब क्योंकि एक महीना बाकी है, आप कम से कम चार से पाँच घंटे तो पढ़ाई करेंगे रोज़, राइट? स्कूल को भूल जाइए, होमवर्क I am sure अभी रिविजन ही चल रहा होगा, तो चार से पाँच घंटा पढ़ाई करना बहुत ज़रूरी है। तो इस तरीके से आप तीन सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन ले सकते हैं। आप डेढ़ से दो घंटा, I think one point five hours which is डेढ़ घंटा इज सफिशिएंट अगर आप केमिस्ट्री को लगाएं, क्योंकि बहुत डिफिकल्ट नहीं है chemistry if I talk about ninth class. तो मान लो आप एक दिन में तीन सब्जेक्ट करेंगे, रफली मैंने दे दिया फोर पॉइंट फाइव आवर्स, ठीक है। पहले हम प्लान ए डिस्कस कर रहे हैं, प्लान वन डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें हम हर एक दिन साढ़े चार घंटा पढ़ाई करेंगे। कैसे? One point five hours पर सब्जेक्ट, ठीक है, one point five hour पर सब्जेक्ट आप लोगों के पास है। तीन सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन आप चूज करिए। अगर आपको लगता है कि मैथ्स थोड़ा वीक है तो आप दो स्लॉट मैथ्स के ले लीजिए, ठीक है। दो स्लॉट मैथ्स के लेने का मतलब क्या है बच्चों कि आपने तीन घंटे मैथ्स के लिए ले लिए, हम्म, आपने तीन घंटे मैथ्स के लिए ले लिए और बाकी का डेढ़ घंटा साइंस का कोई टॉपिक उठा लिया। दो स्लॉट मैथ्स के लिए ले लिए क्योंकि मैथ्स में काफ़ी सारे क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी पड़ती है, और एक स्लॉट, हर एक स्लॉट का मतलब है वन पॉइंट फाइव आवर्स, वो आपने दे दिया केमिस्ट्री को, ठीक है। फिर आपको रियलाइज़ हुआ कि हाँ अगले दिन थोड़ा मैथ्स लाइट लिया जा सकता है, आपने एक स्लॉट मैथ्स को दे दिया, एक केमिस्ट्री को, एक फिजिक्स को, ठीक है। दूसरे दिन अगर मैं बात करूं, आई मीन तीसरे दिन, इस तरीके से आप कॉम्बिनेशन बिठा सकते हैं। एक दिन एक स्लॉट आपने दे दिया एसएसटी को, एक आपने दे दिया इंग्लिश को और एक आपने दे दिया मैथ्स को। So it's all about your combination, like permutation and combination that you are going to plan. मैं एक सब्जेक्ट को अकोमोडेट करना बता रही हूँ, बाकी आप अपनी मर्जी और सुविधा के हिसाब से तीन सब्जेक्ट को ज़रूर सेट करिए एक दिन के अंदर, ठीक है। तीन सब्जेक्ट को ज़रूर सेट करना है एक दिन के अंदर, और फिर थोड़ा सा आपकी तैयारी पे भी डिपेंड करता है कि आपकी तैयारी कितनी स्ट्रांग है। बहुत स्ट्रांग है तो आपके लिए टाइम बहुत काफ़ी है, बट बहुत वीक है, ढंग से पढ़ाई नहीं की due to X Y Z reason, तो आपको इसको बहुत सीरियसली लेना पड़ेगा और बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिविटी पे ध्यान देना पड़ेगा। ठीक है, तो प्लान ए, प्लान वन को फॉलो करते हैं, फिर प्लान टू पे जाएंगे विच इज़ 45 डेज स्ट्रैटेजी। ठीक है, तो अगर मैं प्लान ए की 30 दिन की बात करूं, जैसे मैंने बताया 25 दिन हम रखेंगे रिवीजन के लिए और 5 दिन रखेंगे सेल्फ टेस्ट के लिए, because this is the most important thing, है ना। खुद को एनालाइज करना कि आप कहाँ स्टैंड करते हो। नाइन्थ क्लास के लिए I can understand that's a heavy term, but यहाँ पे सेल्फ टेस्ट का मतलब खुद को जज करना नहीं है, बट हर एक पेपर का इवैल्यूएट करना है, खुद को इवैल्यूएशन देना है कि हाँ ये ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करके देखते हैं और आप कितना अच्छा कर पा रहे हैं। ठीक है, तो वी विल डू दैट। तो थर्टी डेज में आप ट्वेंटी फाइव डेज किस तरीके से यूटिलाइज करेंगे रिविजन के लिए वो बात कर लेते हैं, और पाँच दिन में टेस्ट कैसे देंगे वो भी बात कर लेते हैं। पहले चैप्टर का डिवीजन तो बनता है, राइट। चार चैप्टर हैं जो आपके केमिस्ट्री में आ रहे हैं। अगर मैं ये भी बताऊं कौन सा टॉपिक है, कौन सा डिलीट हो गया है, ये जानना भी बहुत ज़रूरी है। फिर पता चला कि मैम ये ही नहीं पता हमें कि क्या पेपर में आ रहा है क्या नहीं आ रहा, ये तो बहुत ही गलत बात हो जाएगी बच्चों। बहुत ही गलत बात क्यों हो जाएगी? Because this is the high time. If you don't know which topics are coming and which not, बहुत गलत बात है। एक महीना रहा है पेपर को। पहला चैप्टर पूरा आ रहा है, कंप्लीट आ रहा है। अगर मैं सेकंड चैप्टर की बात करूं, उसमें से इस साल के लिए सेपरेशन टेक्निक्स कट चुकी है। तो अगर मैं मोटा मोटा तुम्हें समझाऊं ना, बहुत ज़्यादा सिलेबस बाकी है ही नहीं। ठीक है, बहुत ज़्यादा सिलेबस बाकी ही नहीं है, बहुत मोटा चंक जो है ऑलरेडी कट गया है। तो आप लोग I don't know what to say कि लकी हो कि लकी नहीं हो। लकी हो एज इन कम पढ़ाई करनी पड़ रही है, बहुत लकी इसलिए नहीं हो क्योंकि इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। अगर आप आगे साइंस परसू करने वाले हो तो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होता, ठीक है। तो अगर आपके पास स्पेयर टाइम बचता है और थोड़ा यू नो पढ़ाई में मन लगता है तो डेफिनेटली आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। थर्ड चैप्टर जो मेरा Atoms & Molecules है, उसमें से अगर मैं बात करूं पूरा का पूरा मोल कॉन्सेप्ट हट गया है, ठीक है, मोल कॉन्सेप्ट से पहले का सारा आ रहा है। और अगर मैं चौथा टॉपिक बात करूं जो Structure of Atom है वो पूरा आ रहा है। यस, तो अब मुझे अपने हिसाब से बताओ कौन सा चैप्टर तुम्हें सबसे इजी लगता है, कौन सा सबसे मुश्किल लगता है। चलो देखते हैं, जानना चाहती हूँ मैं आपकी एजी मैम, जल्दी से मुझे बता दो। या come on atoms, come on, no ये तो गलत बात। Okay, I think matter in surrounding एक ऐसा चैप्टर है जो अब तक आपको आसान इसलिए भी लगता होगा क्योंकि आप बार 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 पूरा साल से क्योंकि पहला चैप्टर पढ़ते जा रहे हो। और जनरली बच्चे बोलते हैं कि Atoms & Molecules थोड़ा मुश्किल लगता है, जैसे मैंने बताया उसका एक मुश्किल टॉपिक तो ऑलरेडी कट चुका है। अगर डिवाइड करना चाहूँ, matter in our surrounding and structure of atom थोड़े इजी चैप्टर हैं, कम टाइम में भी थोड़ा डेढ़ घंटा पढ़ने से भी हो जाएंगे।
Is matter around us pure थोड़ा सा डिफिकल्ट पड़ता है, थोड़ा सा लेंदी चैप्टर है। Knowing the fact separation technique थोड़ा और मुश्किल होता है बट कट गया। Atoms & Molecules को थोड़ा ज़्यादा डिफिकल्ट माना जाता है when it comes to ninth class. Ninth class के साइंस का ही एक one of the difficult topic है, बट खुश हो जाओ क्योंकि आपको मोल कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ना। तो हम हर एक चैप्टर को उस हिसाब से यू नो टाइम देंगे जिस हिसाब से उसका लेवल है, राइट right? तो ठीक है, बारी बारी से बात करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे chapter number one which is definitely matter in our surrounding. तो मैटर इन आवर सराउंडिंग की बात करूं, मैं आपको तीस दिन का प्लान बता रही हूँ। तीस दिन में से मैंने छः दिन अकोमोडेट कर लिए। बच्चे बोलेंगे मैम हम तो एक से दो दिन में ही पूरा कर लेंगे अगर एक बार बैठे तो। मैंने क्या बोला है, इस प्लान के साथ आपको बाकी सब्जेक्ट भी अकोमोडेट करने हैं, डिपेंडिंग अपॉन कितना करना चाहते हो। तीन से चार, डेढ़ घंटे की सिटिंग लगा रहे हो, तीन से चार सब्जेक्ट आराम से कर सकते हो, बीच में ब्रेक दे दे के डेफिनेटली। दो घंटे की सिटिंग लगा रहे हो आप, दो सब्जेक्ट ले लो, ठीक है। It's all about how you plan it. मैं एकदम से ये नहीं बता सकती कि इस घंटे से ये करना है, उस घंटे से ये करना है, क्योंकि हर एक इंसान अलग है, हर एक बच्चा अलग है, हर किसी की लर्निंग कैपेबिलिटीज़ अलग है, एंड उसके ऊपर मैं बिल्कुल नहीं जाना चाहती, ठीक है। तो सबसे पहले डे वन की अगर मैं बात करूं बच्चों, डे वन में आप क्या करो देख लेते हैं। डे वन और डे टू हम रखते हैं पढ़ाई करने के लिए, चैप्टर को पढ़ाई करने के लिए। इसलिए लिखा है NCERT को रिवाइज करो, ठीक है। NCERT की line by line I hope आपने मार्क कर रखी होगी, नहीं तो उस NCERT के थ्रू नोट्स ज़रूर बना रखे होंगे। NCERT इधर रखो, नोट्स इधर रखो, पढ़ना शुरू करो, रिवाइज करना शुरू करो। बीच में एक ब्रेक दे दो डेफिनेटली। साथ में इंटेक्स्ट क्वेश्चन एंड एक्सरसाइज करने हैं। अगर आप ये करने लगे ना तो दो घंटे मेरे हिसाब से तो लगेंगे आपको पूरा नोट्स रिवाइज करने में और इंटेक्स्ट क्वेश्चन करने में, ठीक है। डे टू पे आप क्या करोगे, माइंड मैप से क्विक रिविजन और NCERT एग्जाम्पलर। माइंड मैप आपका खुद का बनाया हुआ होना चाहिए, ना कि मेरा दिया हुआ या गूगल से उठाया हुआ। क्यों? क्योंकि जब आप खुद बनाएंगे, आपने पढ़ लिया चैप्टर, अगले दिन खुद से ड्रॉ करने की कोशिश करिए, आपको याद आएगा कि आपको कितना याद है, ठीक है। और कुछ याद नहीं आई हुई चीज़ें आप फिर से रिवाइज करके उसको बना सकते हैं। माइंड मैप बनाते हुए सबसे पहले मेन जो टॉपिक का नाम है वो लिखिए, उसकी जो फर्स्ट ब्रांचेज होगी उससे बनने वाले टॉपिक होंगे, फिर उसमें सेकंड ब्रांचेस, उनके बारे में डिटेल होगी। डिटेल का बिल्कुल मतलब नहीं है आप कहानियाँ लिखने बैठ जाएं। It should be the very minimum amount of content that is there, और बहुत ही प्रिसाइज, बहुत ही काम की छोटी सी बात बता देने वाला, क्विक रिविजन के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। तो आप इसे रिवाइज करके NCERT एग्जाम्पलर से सवाल लगा लीजिए। अब बाकी के दिन हम क्या फॉलो करेंगे, जो पैटर्न है सीबीएसई ने दिया है वो, कि आपके एक नंबर के एमसीक्यूज भी आएंगे, आपके असर्शन रीजनिंग भी आएंगे, आपके दो तीन पाँच नंबर के सब्जेक्टिव सवाल भी आएंगे, ठीक है, short answer type, long answer type, उसके अलावा केस बेस्ड सवाल भी आएगा। तो इसीलिए अब दो दिन के बाद बाकी के तीन दिन हमने रखे हैं उसके रिविजन के लिए, सवाल अटेम्प्ट करने के लिए, ठीक है।
तीसरे चौथे दिन आपने दो दिन डिवाइड कर लिए, एक दिन आप डेढ़ से दो घंटे की सिटिंग लगाओ और उसमें आप करो one mark question and A R question which is assertion reasoning, क्योंकि ये सब एक नंबर के सवाल में आएंगे। एमसीक्यूज हो गया, फिल इन द ब्लैंक्स हो गया, असर्शन रीजनिंग, ये जो ए सेक्शन है ना उसके अंदर आएंगे और ए सेक्शन में सिर्फ एमसीक्यूज आएंगे। आई मीन वन मार्क में एमसीक्यूज, असर्शन रीजनिंग जो आपको फिल करना होगा, ठीक है। तो ए जो सिटिंग है आप इसको दो पार्ट में डिवाइड करके एक दिन सिर्फ एमसीक्यूज कर लीजिए, एक दिन सिर्फ असर्शन रीजनिंग के और फिल इन द ब्लैंक्स वाले सवाल कर लीजिए, ठीक है। बात खत्म। जब आप पांचवें दिन पे पहुंचे तो आपको लंबे वाले सवाल की प्रैक्टिस भी करनी पड़ेगी। आप चाहो तो आपको लगता है कि मैम ये डेढ़ दिन में हो गया, तो बाकी का जो डेढ़ दिन है ये वाला और ये मिला के दो, तीन और पाँच नंबर के सवाल भी लगाओ। Trust me when I am talking about one particular chapter तो इतना ज़्यादा कंटेंट नहीं है, इतने ज़्यादा सवाल ही नहीं बनते, ठीक है। तो मैक्सिमम अगर आप ये सवाल लगाओगे आपको तीस सवाल मिल जाएंगे, चालीस सवाल मिल जाएंगे, पचास सवाल मिल जाएंगे, आराम से कर लोगे, ठीक है। बल्कि इसको डिवाइड भी कर लो इन तीन दिन को, वन पॉइंट फाइव डे, डेढ़ दिन इसके लिए लगाओ, डेढ़ दिन इसके लिए लगाओ, क्योंकि लॉन्ग आंसर का मतलब ये नहीं है बुक खोली पढ़ना शुरू कर दिया। लॉन्ग आंसर का मतलब है आप लिख लिख के देखो। I know लिख लिख के देखना बहुत ख़राब लगता है, बहुत टाइम कंज्यूमिंग लगता है, बोर लगता है, बट आपकी मसल मेमोरी बन जाती है और आपका दिमाग उन चीज़ों को जल्दी अडेप्ट करता है और एग्जाम में भी जल्दी याद आता है, क्रैम किया हुआ याद नहीं आता। एक टाइम था मैं मैथ्स को भी ऐसे पढ़ती थी और फिर एग्जाम में सवाल सॉल्व नहीं होते थे, तो प्लीज़ आलस मत दिखाइए, ठीक है। और फिर लास्ट दिन क्या लिखा है, टेस्ट वन, यानी कि जो मैंने पाँच दिन टेस्ट के लिए रखे थे वो चार दिन हर एक चैप्टर के टेस्ट के लिए रखे थे। तो सिक्स्थ डे आप क्या कर रहे हो, सेल्फ टेस्ट। सेल्फ टेस्ट का मतलब है पुराने साल के पेपर नहीं मिलते तो जो भी आप एग्जाम्पलर कोई बुक फॉलो करते हो उसमें से रैंडमली सवाल सॉल्व सॉल्व करना शुरू करो और बीस, बीस मार्क्स का पेपर करो, ठीक है, कि मुझे बीस नंबर का पेपर देना है और मैं इसलिए आ, मैंने पाँच चार पाँच मैंने क्या किए, एम सी क्यूज़ उठा लिए, फिर मैंने एक केस बेस्ड सवाल उठा लिया, दो तीन मैंने टू नंबर वाले सवाल उठा लिए, फिर तीन नंबर वाले और फिर पाँच नंबर वाले, पच्चीस नंबर का कर लो बल्कि अल से, ठीक है। मैं आपको इस चीज़ में भी हेल्प कर देती हूँ, राइट। तो हर एक बार आपको पच्चीस नंबर का टेस्ट देना है हर एक चैप्टर का। डन है, सॉर्टेड है, यस बोल दो, ठीक है। चलो ये प्लान हो गया पहले चैप्टर का, मैटर इन आवर सराउंडिंग, मैंने छः दिन यूटिलाइज कर लिए हैं। अब हम बढ़ते हैं Is Matter around us pure. थोड़ा लेवल ऑफ डिफिकल्टी में थोड़ा ऊपर आता है, इसको ज़्यादा टाइम चाहिए तो हमने इसको छः नहीं सात दिन दिए हैं, ठीक है। सात दिन में हम इसको कैसे प्लान करेंगे, day one and two again NCERT revision, in text question and exercise. किस तरीके से एक दिन आप क्या करो, NCERT का पूरा रिवीजन करो, दूसरे दिन आप लगाओ सवाल, ठीक है, सिर्फ NCERT, सिर्फ और सिर्फ NCERT, ठीक है। When I talk about day 3, आप उसका खुद से माइंड मैप बनाएंगे, एग्जैक्टली सेम बात, और NCERT एग्जाम्पलर के सवाल करेंगे, ठीक है। NCERT एग्जाम्पलर की बुक भी आती है, आपको सीबीएसई की वेबसाइट पे भी सवाल मिल जाएंगे, बहुत सारे सैम्पल क्वेश्चंस मिल जाएंगे। फिर डे 4 आप सिर्फ 1 मार्क क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करोगे। 1 मार्क में एमसीक्यूज, असर्शन रीजनिंग और ये वाले सवाल आ जाते हैं, फिल इन द ब्लैंक्स। फिर डे 5 एंड 6 दो दिन, एक दिन आप 2 और 3 नंबर के सवाल कर लो, दूसरे दिन आप 5 नंबर के और केस बेस्ड सवाल कर लो, ठीक है। इन 2 दिन में से पहले दिन क्या करोगे, डे 1 2 और 3 नंबर के सवाल, इसका जो डे 2 है 5 नंबर के सवाल और केस बेस्ड सवाल। चैप्टर खत्म, हर तरीके से खत्म, revision super best and super solid हो गया। अब कोई डरना नहीं है। तो आप डे 7 को रखो सेल्फ टेस्ट। कितने नंबर का टेस्ट दोगे बच्चों बताओ? 25 नंबर का। कहाँ से दोगे? जो आप बुक फॉलो कर रहे हो सवाल वगैरह लगाने के लिए, आप 25 नंबर के सवाल मिक्सचर बना लो, 1 नंबर के, 2 के, 3 के, 5 के, केस बेस्ड असर्शन रीजनिंग। ये सोचो आपके पेपर में जैसे सवाल आते हैं, ठीक है। NCERT, अगर मैं सीबीएसई की बात करूं, ऐसा कोई ब्लूप्रिंट नहीं मिला है कि इस चैप्टर से इतने नंबर के सवाल आएंगे, बेसिक आइडिया है बस हमें, ठीक है, इस तरीके के सवाल आएंगे, इतने 1 नंबर के, 2 के, 3 के, ऐसा कुछ नहीं है, राइट। Atoms & Molecules को अब हमने 8 दिन दिए, हमने 15 दिन यूज़ कर लिए, 6 और 7, सॉरी 6 और 7 हो गया 13, 13 दिन यूज़ कर लिए। फिर हम Atoms & Molecules पे आते हैं, इसको थोड़ा ज़्यादा टाइम, टाइम चाहिए क्योंकि ये चैप्टर सबसे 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इवन Structure of Atom. क्यों? क्योंकि जब आप 10th क्लास में अब जाओगे ना, आपको पता चलेगा इन चैप्टर्स की इंपॉर्टेंस। पहला चैप्टर ही समझ नहीं आएगा अगर आपको केमिकल फॉर्मूला बनाना नहीं आता, आपको वैलेंसी के बारे में नहीं पता, आपको कॉन्फ़िगरेशन के बारे में नहीं पता, ठीक है, मोल्स वगैरह क्या होते हैं ये नहीं पता। तो इसीलिए ये चैप्टर बहुत ज़रूरी है, टाइम लगता है समझने में और अच्छे से पढ़ना भी ज़रूरी है, इसलिए हम इसको 8 दिन दे रहे हैं। डे 1 एंड 2 NCERT revision, पहला दिन, दूसरा दिन in text question and exercise from NCERT। Day 3 chemical symbols and formula की प्रैक्टिस। क्यों? जैसा मैंने बोला सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है प्रैक्टिस। अरे <laughs> ईका हो गया, जस्ट अ मिनट, हो जाता है भाई गलती से मिस्टेक, हम्म, इरेज कर देते हैं, भूल जाओ ऐसा कुछ हुआ था। इसकी प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। स्टार्टिंग के 20 एलिमेंट्स के आपको सिंबल लिखने आने चाहिए, उनके बारे में पता होने चाहिए, उनके एटॉमिक नंबर पता होने चाहिए, कौन कहाँ है, 14 एटॉमिक नंबर पे कौन सा एलिमेंट है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ठीक है। फिर फॉर्मूला मेकिंग, ठीक है, आपको पता है कि कैल्शियम सल्फेट का फॉर्मूला लिखना है, कैसे लिखोगे, वैलेंसी याद होनी बहुत ज़रूरी है, वैलेंसी के बारे में। वैलेंसी एलिमेंट्स की तो फिर भी आसानी से निकाल लेते हो वैलेंस इलेक्ट्रॉन देख के, बट जब बारी आती है पॉलीएटॉमिक आयन की तो उसको याद करना पड़ता है। तो वैलेंसी टेबल गिवन है NCERT की बुक में, उसको याद कर लेना, Atoms Molecules में, ठीक है, उसको याद कर लेना, right. Day 4 mind map and NCERT exemplar. Mind map again खुद का बनाया हुआ, उससे आप क्या करोगे, 25-30 मिनट में पूरा चैप्टर अच्छे से रिवाइज कर सकते हो, right. Day 5 1 mark questions, assertion reasoning questions, एक तरीके से वही 1 मार्क में जो भी पॉसिबल सवाल बनते हैं। डे 6 एंड 7 फिर से इसको 2 पार्ट में डिवाइड कर लिया। 6 डे को सेकंड और आई मीन 2 नंबर के और 3 नंबर के सवाल, सेवेंथ डे को 5 नंबर के सवाल और केस बेस्ड सवाल। जब ये पूरा हो गया, आखिरी दिन हम करेंगे सेल्फ टेस्ट। जैसा बताया, आप चाहो तो मैंने बीच में भी हर एक चैप्टर का टेस्ट लेना शुरू किया था, सरप्राइज टेस्ट। मैं आप लोगों के लिए एक ओवरऑल टेस्ट भी प्लान कर दूंगी जो पूरी केमिस्ट्री से है, ठीक है, जो आपको बहुत हेल्प करेगा, राइट। तो 13 और 8 कितना होता है, 13 एंड 8 कितना होता है, 21। 21 डेज हमने कंज्यूम कर लिए। अब उसके बाद आते हैं हम Structure of Atom पे। Structure of Atom को हम कितने दिन दे रहे हैं, 6, है ना, 27 हो जाएगा। ज़रूरी है ये चैप्टर, आसान है, समझ जल्दी आ जाएगा, बट ज़रूरी है कि इस पे इनफ टाइम स्पेंड करें। 6 दिन में से फिर से एक दिन, क्योंकि छोटा है ये चैप्टर, NCERT revision और सवाल के लिए 2 घंटे की एक सिटिंग लगाओ, इवन 2 से 2.5 आवर भी लेके जा सकते हो, छोड़ना मत बीच में। नोट्स के थ्रू रिवाइज कर सकते हो, फिर सवाल लगा लो सारे। डे 2 को क्या करोगे, माइंड मैप जो आप खुद बनाओगे और NCERT एग्जाम्पलर के सवाल, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन और फॉर्मूला को फिर से रिवाइज करोगे। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पता होना बहुत ज़रूरी है, आपका टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे जाके बहुत दिक्कत आएगी इस पर ध्यान नहीं दिया तो। और अगेन फॉर्मूला कैसे बनाते हैं उसको फिर से रिवाइज कर लो, right. Day 3 and 4 1 mark question हर एक टाइप के। डे 5 को करेंगे, अगेन मैं इसको 2 पार्ट में डिवाइड कर देती हूँ, 1.5 डे ईच, ठीक है। 3 4 5, मेरे पास 3 दिन है, 3 दिन को मैंने डिवाइड कर लिया 1.5 डे ईच, मतलब आ, एक दिन आपने 1 मार्क क्वेश्चन कर लिए सारे, दूसरे दिन आधे टाइम में आपने असर्शन रीजनिंग सवाल कर लिए, आधा टाइम जो बच गया 2 नंबर के सवाल कर लिए, तीसरे दिन पहुंचे तो 3 नंबर के 5 नंबर के सवाल कर लिए केस बेस के साथ, हो गया काम। क्या आपको मेरी बात समझ में आई? पहले दिन इन 3 दिन में से 1 मार्क के सवाल किए, दूसरे दिन आधा टाइम यूटिलाइज करके असर्शन रीजनिंग कर लिए, आधा टाइम बचा 2 नंबर के सवाल कर लिए, तीसरे दिन जब पहुंचे 3 और 5 नंबर के सवाल कर लिए केस बेस के साथ। 5 दिन अकोमोडेट हो गया। डे 6 सिर्फ और सिर्फ सेल्फ टेस्ट के लिए उस चैप्टर का।
ठीक है, सेल्फ टेस्ट बहुत ज़रूरी है। स्कूल में भी आपके टीचर्स टेस्ट लेते होंगे, आप उसको भी रेफरेंस मान के सॉल्व कर सकते हो, राइट। चलो 27 दिन, 27 डेज हमने यूटिलाइज कर लिए। अब हम करेंगे लास्ट 3 डेज का यूज़, और इन लास्ट 3 डेज का यूज़ करेंगे किस लिए? रिविजन, प्लानिंग, स्ट्रैटेजी एंड एक पूरा कंबाइंड टेस्ट। वही हम देख रहे हैं last 3 day, 1 day revise all the chemistry chapters, 4 chapter हैं। अब आप मास्टर ऑलरेडी बन गए हो क्योंकि आप कंटिन्यूसली पढ़ाई कर रहे हो, बहुत आसान है। एक दिन सारे के सारे सिंबल एंड केमिकल फॉर्मूला, इन पे मैं बार बार क्यों फोकस कर रही हूँ, इसके बिना केमिस्ट्री अधूरी है बच्चों, इसके बिना 10th में बहुत दिक्कत आएगी, असंभव हो जाएगा और एग्जाम में भी इससे सवाल आते हैं। और लास्ट दिन जो बच गया 30 दिन में से, लास्ट दिन self test based on the 4 chapter, ये मैं भी आप लोगों के लिए क्रिएट कर सकती हूँ, बट आप उसके लिए कोई भी पुराने साल का आपका पेपर उठा लीजिए, अपने सीनियर्स को किसी को बोल दीजिए कि आपका साइंस का पेपर अगर आप दे सकते हो तो ठीक है। अ, सी बी एस ई के सैम्पल पेपर को भी आप सॉल्व कर सकते हैं, द इंटायर, अ, साइंस का उसमें से उठा लो केमिस्ट्री वाला पोर्शन, ठीक है। डन डन डन, सब सॉर्टेड है, सब समझ में आया? Give me a yes in the chat, your atoms, your students, give me a yes in the chat. तो अब आप बन गए केमिस्ट्री के बादशाह। <clears throat> इसी तरीके से आप पूरे के पूरे सिर्फ केमिस्ट्री ही नहीं अपने बाकी के सब्जेक्ट भी प्रिपेयर कर सकते हैं, बट क्योंकि एक महीना आप लोगों के लिए बाकी है, आपको कम से कम अभी 5 से 6 घंटा पढ़ाई करनी पड़ेगी। तो 1.5 आवर्स लगाते हैं ईच, तो इसका मतलब है आप बाकी के 2-3 सब्जेक्ट को और उठा के चलेंगे साथ में। जिन सब्जेक्ट पे रिवीजन टाइम कम लगना है, जो समझने के लिए आसान है, उनको कम टाइम दे दो। जो समझने के लिए थोड़ा मुश्किल हो जाते हैं जैसे मैथ साइंस, उसको थोड़ा ज़्यादा टाइम दे दो, ठीक है, एज सिंपल एज दैट। अब बारी आती है 45 डेज स्ट्रैटेजी। आप लोग तो इस लाइक चांदी ही चांदी है तुम्हारी तो। क्यों बच्चों, मैं ऐसा क्यों बोल रही हूँ, आप लोगों की तो चांदी ही चांदी है, ऐसा मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि आप लोगों के पास काफ़ी टाइम है। 45 डेज का मतलब हो गया एक महीना 15 दिन, है ना, इन अ वे 1.5 महीना। एम आई रॉन्ग? नहीं, काफ़ी टाइम होता है वो रिवाइज करने के लिए। अगर आपको लग रहा है कि अभी भी मैम राहें थोड़ी भटकी हुई है, अगर आप उसको प्लान करोगे, बट आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट डालना इसलिए पड़ेगा कि आपके पास ये जो 45 डेज है, आपकी हालत ख़राब है, इसको बेस्ट तरीके से यूटिलाइज करो, बेस्ट। तो कम से कम 6 घंटा आपको पढ़ना पड़ेगा, लेकिन अगेन यू मेक श्योर कि आप कम से कम 4 सब्जेक्ट, 3 से 4 सब्जेक्ट पढ़ रहे हो। मैथ्स, मैथ्स के साथ साइंस, साइंस में आपने फिजिक्स केमिस्ट्री ले लिया, केमिस्ट्री बायो ले लिया, बायो फिजिक्स ले लिया, it's all about your combination. तो 45 डेज में से 40 डेज हम रखेंगे रिवीजन के लिए, 5 दिन रखेंगे सेल्फ टेस्ट के लिए, वो बहुत ज़रूरी है, अगेन चैप्टर वाइज और एक पूरा केमिस्ट्री का।
सबसे पहले चैप्टर की बात करूं, मैटर इन आवर सराउंडिंग, अब तो और आसान लगेगा। आठ दिन, पिछली बार हमने छः दिन दिए थे थर्टी डेज स्ट्रैटेजी में, अब आठ दिन दे रहे हैं। बहुत आसान है, एक से तीन दिन, और आप सिर्फ वन से वन पॉइंट फाइव आवर्स यूज कर सकते हो, ठीक है, वन से one point five hours. NCERT revision, in text question and exercise. तीन दिन है, एक दिन सिर्फ NCERT से रिवाइज कर लो, दूसरे दिन आप क्या करो, नोट से रिवाइज कर लो, तीसरे दिन सवाल लगा लो, ठीक है। Day four mind map and NCERT exemplar, again mind map खुद का बनाया हुआ। फाइव एंड सिक्स दो दिन है, दो दिन आप वन मार्क के question one hour each. One mark question में एक दिन आपने क्या कर लिया, एमसीक्यूज लगा लिए। जो दूसरा वाला दिन था, ठीक है, दूसरे वाले दिन पे आपने असर्शन रीजनिंग और फिल इन द ब्लैंक्स वाले सवाल लगा लिए। सिंगल डेफिनेशन वाले एक नंबर के सवाल अगर आ गए तो वो भी कर लो। छः सात दो दिन में दो तीन वाले सवाल, पांच वाले सवाल और केस बेस्ड सवाल। केस बेस्ड वाला सवाल चार नंबर का आता है, तो एक दिन दो और तीन नंबर के सवाल कर लिए, एक दिन पांच नंबर का सवाल और साथ में केस बेस्ड सवाल, ठीक है, वन से वन पॉइंट फाइव आवर्स ईच। और लास्ट दिन आप करोगे सेल्फ टेस्ट। मेक सेंस? आठ दिन मोर देन सफिशिएंट है, वो भी एक से डेढ़ घंटा पढ़ाई करने पे। अगर मैं बात करूँ is matter around us pure, काफ़ी बड़ा चैप्टर है ये। स्ट्रैटेजी इवन आप तब भी लगा सकते हैं जब सेपरेशन टेक्निक डिलीट ना हो, इनफ टाइम है, बट अभी है तो आप, आपके पास और एडवांटेज है। बारह दिन में चैप्टर कंप्लीट करना है, क्योंकि बड़ा चैप्टर है। तीन दिन रिविजन के लिए, एक बार NCERT टेक्स्ट बुक से, एक बार नोट से और एक बार सिर्फ एक्सरसाइज के सवाल लगाने से। डे फोर में आप सिर्फ न्यूमेरिकल सॉल्व करो। इस चैप्टर में कंसंट्रेशन बेस्ड सवाल, सॉल्युबिलिटी बेस्ड सवाल आते हैं, तो वो आपको सवाल सॉल्व करने आने चाहिए, तो उनकी प्रैक्टिस करो, ठीक है। एक दिन again one point five hours each. Day five and six mind map and NCERT exemplar. एक दिन आपने माइंड मैप से क्विकली रिविजन कर लिया पूरे चैप्टर का, एक दिन आपने NCERT एग्जाम्पलर को सॉल्व कर लिया पूरे चैप्टर का। सेवन एट, एक दिन आपने वन मार्क के एमसीक्यूज लगा लिए, दूसरे दिन आपने फिल इन द ब्लैंक्स हो गए, वन मार्क का स्टेटमेंट हो गई और असर्शन बेस्ड क्वेश्चन लगा लिए, ठीक है। डे नाइन टू इलेवन तीन दिन है। अब तीन दिन में आप क्या करोगे, एक दिन आप दो नंबर के सवाल लगाओ, एक दिन आप तीन नंबर के सवाल लगाओ, एक दिन आप पांच नंबर के सवाल लगाओ केस बेस्ड सवालों के साथ। सॉर्टेड है। And day twelve self test, उस चैप्टर का test is very very important. Your atoms, क्या ये बात आपको अकोमोडेटिव लग रही है, समझ में आ रही है? बता दो मुझे जल्दी से। वंडरफुल। तो हमने यहाँ पे यूज़ किए आठ दिन, यहाँ पे यूज़ किए बारह, बीस दिन ऑलरेडी हो गए। अब हम Atoms & Molecules पे आते हैं। सबसे बड़ा चैप्टर है, इसको भी मैंने बारह दिन दिए हैं। एग्जैक्टली सेम प्लान आप यहाँ पे भी फॉलो करोगे। वन से थ्री, एक दिन NCERT बुक, एक दिन नोट्स के थ्रू रिविजन, एक दिन सवाल लगाने हैं पूरी NCERT के। डे फोर फाइव आप दो दिन में क्या करोगे, chemical symbol, formula and valency chart. Same procedure जो तीस दिन में अप्लाई किया, बट यहाँ पे आपको ज़्यादा टाइम मिल रहा है।
एक दिन आप यूटिलाइज कर लो केमिकल सिंबल और फॉर्मूला रिवाइज करने में, एक दिन वैलेंसी चार्ट और कॉन्फ़िगरेशन रिवाइज करने में, ठीक है। फिर सिक्स सेवन एक दिन माइंड मैप से क्विक रिवीजन चैप्टर का माइंड में पूरा इमेज भी बना ली, पेपर पे भी लिख के देख लिया। अगले दिन NCERT एग्जाम्पलर के सवाल लगाओ। एट एंड नाइन एक दिन आप करोगे वन मार्क के MCQs question, fill in the blanks question, एक दिन करोगे आप assertion reasoning based question, definition based questions, ठीक है। टेन इलेवन एक दिन आप करोगे दो और तीन नंबर के सवाल, एक दिन आप करोगे पांच नंबर के और केस बेस्ड सवाल। अब बचा day twelve self test. Self test is very important. School के टेस्ट को भी यूज कर सकते हो आप, चाहो तो खुद से भी टेस्ट बना के दे सकते हो टू नो कि हाँ मिक्सचर ऑफ क्वेश्चंस, ये मुश्किल है, ये इजी है, ये मॉडरेट है, ये भी ज़रूरी है। तो मैं आपको बताऊं कितने दिन यूटिलाइज कर लिए, आठ और बारह, twenty, twenty and twelve, forty, sorry thirty two, right, thirty two days हो गए। अब हम आते हैं Structure of Atom, जिसको मैंने आठ दिन दे दिए ताकि हमारे चालीस दिन पूरे हो गए, ठीक है। जिसमें हमने क्या किया, डे वन टू एक दिन मैंने NCERT revision किया, दूसरे दिन इंटेक सवाल लगाए, एक्सरसाइज के सवाल लगाए। Again every sitting must be for one point five hours each when I talk about this chapter, right. Day three electronic configuration and formula, formula making, electronic configuration, valency फिर से रिवाइज कर लो, ठीक है, वैलेंसी भी जरूरी है। Day four mind map and NCERT exemplar, पूरा एक माइंड मैप खुद से बनाना है, बन जाएगा जल्दी, फिर उसको रिवाइज करना है और फिर NCERT एग्जाम्पलर के सवाल लगाने हैं। डे फाइव आप वन मार्क के क्वेश्चन सारे के सारे कर सकते हो, छोटा चैप्टर है, आसान चैप्टर है, एमसीक्यूज हो गए, असर्शन रीजनिंग हो गए, फिल इन द ब्लैंक्स हो गए। सिक्स सेवन एक दिन आप करो दो और तीन नंबर के सवाल, दूसरे दिन करो पांच नंबर के और केस बेस्ड सवाल, ठीक है, और आठवां दिन सेल्फ टेस्ट के लिए यूज करो, राइट। चालीस दिन अकोमोडेट हो गए। अब बचे हमारे पास लास्ट फाइव डेज। ये किन बच्चों के लिए प्लान है, फिर से बताओ मुझे ध्यान से। ये उन बच्चों के लिए प्लान, प्लान है जिनके पेपर मार्च फर्स्ट वीक सेवन मार्च उसके आसपास शुरू हो रहे हैं, ठीक है। रफ आइडिया। लास्ट पांच दिन में से दो दिन आप रिवाइज करो ऑल द केमिस्ट्री चैप्टर। कैसे दो दो चैप्टर के कॉम्बिनेशन में बांट लो। पहला दो चैप्टर एक साथ सेंस बनाता है, फिर उसके बाद अगर मैं बात करूँ तीसरा चौथा चैप्टर वो एक साथ सेंस बनाता है, ठीक है। तो ये एक दिन कर लो, ये सेकेंड डे कर लो, क्विक रिविजन, ठीक है, two hours each at least, two से टू पॉइंट फाइव आवर्स ईच। दो दिन सारे सिंबल्स, केमिकल फॉर्मूला, सारे इंपॉर्टेंट डेफिनेशन। इसके साथ साथ एक और चीजें डाल रही हूं मैं, सारी इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस, ठीक है, सारी इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस के लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन क्या होता है, लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन क्या होता है, मेल्टिंग क्या होता है, बॉइलिंग क्या होता है, सोल्यूशन क्या होता है, कोलॉइडल सोल्यूशन क्या होता है, सस्पेंशन क्या होता है, मोल्स चलो डिलीट हो गया, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या होता है, एटॉमिक मास यूनिट क्या होता है, आइसोटोप क्या होता है, आइसोबार क्या होता है, सारी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन याद करोगे। और लास्ट का day self test based on all the four chapter, यानी कि आप पूरा का पूरा केमिस्ट्री का टेस्ट दोगे और वो टेस्ट की ड्यूरेशन क्या रखनी है, वन से वन पॉइंट फाइव आवर्स, ठीक है। एक से डेढ़ घंटे का टेस्ट बनाओ, हर एक चैप्टर का इंडिविजुअल टेस्ट आपने पच्चीस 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 नंबर का बनाया था, चाहो तो आप तीस नंबर का एक टेस्ट बना सकते हो, नहीं तो आप ये भी कर सकते हो कि मैम हम तो केमिस्ट्री के पेपर को मॉक करना चाहते हैं कि अस्सी नंबर का पेपर आना है, अस्सी नंबर में तेईस से पच्चीस नंबर की केमिस्ट्री आएगी, तो उस हिसाब से आप तेईस से पच्चीस नंबर का पेपर भी सेट कर सकते हो। It's all about your call. अगर आप चाहते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि जी मैम एक पूरा केमिस्ट्री का सरप्राइज टेस्ट ले लो, जिसको हम एक मॉक टेस्ट की तरह यूज़ करेंगे, जिससे हम पूरा का पूरा केमिस्ट्री का क्विक रिविजन कर लेंगे। ऐसा डेफिनेटली हो सकता है, ऐसा डेफिनेटली मैं आप लोगों के लिए लेके आ सकती हूँ। यस, तो ये बताओ मज़ा आया क्या आपको ये प्लान अकोमोडेटिव लगा? मुझे तो बहुत लगा, क्योंकि आप तीस दिन हो चाहे आपके पास, चाहे फोर्टी फाइव डेज हो, you have still ample amount of time. But again मैं एक सब्जेक्ट की स्ट्रैटेजी बता रही हूँ, मेक सेंस, बट आप इसको पेयर कर सकते हो विद एक्स्ट्रा सब्जेक्ट, क्योंकि एक से डेढ़ महीना जो एग्जाम का लास्ट टाइम है सबसे ज़्यादा प्रेशियस है, तो इसको सबसे ज़्यादा यूज़ में लेके आना है। कम से कम हर दिन पाँच से छः घंटा पढ़ाई करनी है, तीन से चार सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन बना सकते हो डिपेंडिंग अपॉन कि हाँ किस तरीके से आप अकोमोडेट करोगे। ईजी सब्जेक्ट है उनको कम टाइम दे दो, डिफिकल्ट को ज़्यादा। मान लो पाँच घंटे पढ़ना है तो आपने ढाई घंटे मैथ्स में लगा दिया, बाकी के ढाई घंटे आप forty five minutes S S T revise कर लिया, forty five minutes English revise कर लिया, ठीक है, तो डेढ़ घंटा बना है ना, फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव है, आप समझ रहे हो ना मतलब मैं कहना क्या चाह रही हूँ। एक घंटा पंद्रह मिनट, एक घंटा पंद्रह minute, which is seventy five minutes each, which is also enough time. Maths ख़राब हो जाता है ना मैम का कभी कभी, होता है कभी कभी, इधर बैक ऑफ द माइंड पता नहीं क्या कौन सी दुनिया चल रही होती है। So I hope you understood what I meant. तो आप बताओ क्या लग रहा है कि तैयारी हो जाएगी मैम, अब तो सॉर्टेड है सब, प्लान भी सॉर्टेड है, आइडिया भी लग गया, अपने साथ बस हाश नहीं होना है। आप लोग करते क्या हो, कुछ नहीं आया you will be like end of the world, मुझसे नहीं हो रहा, खुद के बारे में खुद भी सोच लेना, खुद को जज करना, डोंट डू दिस. बहुत छोटे हो अभी, बहुत दुनिया देखनी है और बहुत अच्छा कर सकते हो। सिर्फ पढ़ने के लिए मत पढ़ो, अच्छे से उसको समझने की कोशिश करो, जितना समझने की कोशिश करोगे उतना याद रहेगा और उतना अच्छा कर पाओगे। तो ये वाली अप्रोच रखो, ये हमेशा काम आएगी। अब बताओ मैम की बात में दम लगा है ना, तो एग्ज़ाम पास आ रहे हैं, डू योर बेस्ट, आपकी एजी मैम, आपके सारे टीचर्स आप लोगों के साथ हैं, आपकी सेवा में तत्पर हैं, आपको अच्छे से अच्छी पढ़ाई कराने को। बस आप फॉलो करते रहिए। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना सेशन कैसा लगा। अगर आपको टेस्ट चाहिए पूरा का पूरा केमिस्ट्री का surprise test, I will plan for you, do let me know. और बस ऑल द बेस्ट, मिलेंगे जल्दी। तैयारी करते रहो, आगे बढ़ते रहो। All the best atoms, bye bye, see ya, take care.